नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे सामान्य ज्ञान दिग्दर्शन 2023 से जेके चोपड़ा के न्यू एडिशन बुक का हम रिव्यू करेंगे। अगर आप दोस्तों किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हो, स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट है, सभी के लिए ये दोस्तों बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें आप देख सकते हैं कि यूपीएससी, स्टेट पीसीएस एग्जाम या फिर रेलवे एसएससी या टीचिंग लेवल के एग्जाम की तैयारी करते हैं तो भी ये बुक बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि ये बुक दोस्तों एनसीईआरटी के न्यू पैटर्न पर आधारित है और जितने भी एग्जाम होते हैं सभी में एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये बुक दोस्तों एनसीईआरटी पे आधारित एक बहुत ही अच्छा बुक है और इस बुक का जो कंटेंट है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा एग्जाम रिलेटेड है, एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट आपको इस बुक के अंदर देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो इस बुक के पहले पेज को अगर आप देखेंगे तो पहले पेज में आपको एक e learning, free e learning kit के बारे में जानकारी आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, जहां पे आपको जानकारी मिलेगा एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है, डिटेल सिलेबस के बारे में आपको जानकारी मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बारे में आपको जानकारी मिलेगा, साथ में आप प्रैक्टिस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हैं। और ये दोस्तों सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, सभी के लिए आपको एक फ्री ई लर्निंग किट मिल जाएगा। और आगे दोस्तों अगर आप देखेंगे तो सामान्य ज्ञान दिग्दर्शन 2023 है और जेके चोपड़ा का ये बुक है दोस्तों, यूनिक पब्लिशर, यूनिक पब्लिश के पब्लिशर का ये बुक है। जेके चोपड़ा इस बुक के राइटर है और बुक दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, और इस बुक का अगर एमआरपी के बारे में बात करें तो एमआरपी आप देख सकते हैं 469 एमआरपी है, जिस पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये बुक दोस्तों आप देख सकते हैं 15वां संस्करण है 2022 का, मतलब न्यू एडिशन है। तो अगर आपको मार्केट में कोई अप टू डेटेड बुक चाहिए तो आप इस बुक को ले सकते हैं। यूनिक है पब्लिशर्स का ये बुक है और जेके चोपड़ा इस बुक के राइटर है। ठीक है, अब इस बुक में आप देखिएगा क्या-क्या विशेषता आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले आप देखिए क्यों इस बुक को आपको स्टडी करना चाहिए। सबसे पहले आप देखिएगा इस एक ही बुक में आपको सभी एग्जाम की तैयारी हो जाएगा। ठीक है, जितने भी आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं एक ही बुक से आप सभी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, जो भी आपको कंटेंट देखने को मिलेगा वो ट्रस्टेड आपको देखने को मिलेगा, गलती आपको ना के बराबर देखने को मिलेगा। और कक्षा 6 से लेकर 12 तक के जो एनसीईआरटी के जो बुक है उनको आधार बनाकर इस बुक को प्रिंट किया गया है। ठीक है, न्यू पैटर्न जो एनसीईआरटी का उसके आधार पे इस बुक को प्रिंट किया गया है। बुक दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जो क्वेश्चन है दोस्तों वो आपके एग्जाम को ध्यान में रख के इस बुक को, इस बुक के क्वेश्चन को तैयार किया गया है। जो भी इस बुक का कंटेंट आपको देखने को मिलेगा वो भी आपको मतलब ध्यान में रखा गया है कि आपके एग्जाम में क्या पूछा जाता है उसको ध्यान में रखकर इस बुक के कंटेंट को सम्मिलित किया गया है। ठीक है, आगे दोस्तों आप देखिएगा अभ्यर्थियों की अपेक्षा पर आधारित पाठ्यक्रम, मतलब जो आपको चाहिए वही आपको देखने को मिलेगा। मतलब जो लैंग्वेज होगा वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल आपको देखने को मिलेगा इस बुक के अंदर। ठीक है, आगे दोस्तों देखिएगा पुस्तक उपयोगी क्यों है, इसके लिए बताया गया है कि फ्री ऑनलाइन कंटेंट आपको इस बुक के साथ देखने को मिल जाएगा।
ठीक है। दस लाख से अधिक जो छात्र है इस बुक को प्रेफर करते हैं, उनका पसंद है ये बुक है। आगे दोस्तों देखिएगा, कला एवं संस्कृति, विज्ञान, साइंस और टेक हो गया, भारत उसके राज्य जैसे महत्वपूर्ण जो टॉपिक है इस बुक में सम्मिलित किया गया है। जैसे आप लूसेंट में देखेंगे तो ये सब टॉपिक आपको अलग से देखने को नहीं मिलेगा, तो दूसरे बुक से जो जो भी मार्केट में दूसरे बुक है उनसे कंपेयर करेंगे तो उनसे कहीं ज़्यादा टॉपिक आपको इस बुक के अंदर देखने को मिलेगा। कोचिंग संस्थानों के जो टीचर होते हैं उनके उन्होंने इस बुक को सजेशन किया है कि ये बुक अच्छा है, ठीक है। जितने भी कोचिंग संस्था के जो टीचर है, महत्वपूर्ण माइंड मैप आपको देखने को मिल जाएगा इस बुक के अंदर, ठीक है। और इस बुक के अंदर आपको मूल तत्व एवं फैक्ट फिगर के माध्यम से समझाया गया है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे कि मानचित्र भी इस बुक के अंदर आपको देखने को मिलेगा। राष्ट्रीय एवं राज्य परीक्षाओं के पाठ्यक्रम पर आधारित सत्रह जो टॉपिक है, सत्रह अध्याय को इस बुक में शामिल किया गया है, ठीक है। और विभिन्न परीक्षाओं पर आधारित महत्वपूर्ण फैक्ट आंकड़े रंगीन अक्षरों में आपको देखने को मिलेंगे। मतलब ये जो बुक है दोस्तों कलरफुल बुक है और इस बुक के अंदर आपको गलती ना के बराबर देखने को मिलेगा, बिल्कुल भी गलती आपको देखने को नहीं मिलेगा। चलिए इस बुक के विषय सूची के बारे में बात करें तो इस बुक का विषय सूची आप देखेंगे तो सबसे पहले आपको भारतीय इतिहास देखने को मिलेगा, जिसमें प्राचीन भारत, प्राचीन भारत में कुल मिला के बाईस टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद मध्यकालीन भारत, मध्यकालीन भारत में आपको यहाँ पे लगभग ग्यारह टॉपिक देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आधुनिक भारत, आधुनिक भारत में लगभग आपको फोर्टीन टॉपिक देखने को मिलेंगे। इसके बाद देखिए भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को आपको अलग किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको छः से सात, छः टॉपिक आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद कला एवं संस्कृति, कला एवं संस्कृति में आपको यहाँ पे पांच टॉपिक देखने को मिलेंगे। विश्व का इतिहास सोलह टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे। विश्व का इतिहास है, विश्व का भूगोल आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। विश्व के भूगोल में आपको सोलह टॉपिक है, बीस टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद भारत का भूगोल में आपको यहाँ इक्कीस टॉपिक देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे पर्यावरण एवं जैव विविधता में दो टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद भारतीय राजव्यवस्था में आपको यहाँ पे आप देखेंगे तो चालीस, चालीस टॉपिक देखने को मिलेंगे। भारतीय अर्थव्यवस्था में तेरह टॉपिक है। उसके बाद भौतिक विज्ञान में आपको बाईस टॉपिक है, छब्बीस टॉपिक है। रसायन विज्ञान में आपको पंद्रह टॉपिक है। जीव विज्ञान में आपको यहाँ पे पंद्रह टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद साइंस और टेक में चार टॉपिक, कंप्यूटर में दस टॉपिक, अंतर्राष्ट्रीय संगठन में तीन टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे। साथ में बेसिक सामान्य ज्ञान में आपको दस टॉपिक देखने को मिलेंगे। खेल कूद में आपको बारह टॉपिक है। उसके बाद भारत के राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश में आपको यहाँ पे पंद्रह अट्ठाईस टॉपिक देखने को मिलेंगे और केंद्र शासित प्रदेश में आपको आठ टॉपिक देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टेट जीके आपको अलग से दिया गया है, साथ में आपको कला एवं संस्कृति भी अलग से आपको दिया गया है, ठीक है। और सब बुक में आपको देखने को नहीं मिलेंगे, मैं आपको लूसेंट से ही कंपेयर करके इस बुक को दिखाऊंगा बाद में। तो आप देखेंगे कि जितने टॉपिक इस बुक के अंदर है उतने टॉपिक आपको मार्केट में जितने भी बुक है उसमें आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये बुक को खरीदने के बाद दोस्तों आपको और बुक खरीदना खरीदने की ज़रूरत नहीं होगी, एक ही बुक से आपका काम चल जाएगा। साथ में आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी दे दिया जाएगा। यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी दिया गया है प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। और जितने भी क्वेश्चन है, जितने भी इसमें आपको थ्योरी देखे देखने को मिलेंगे प्रीवियस ईयर जो भी एग्जाम होते हैं उनको ध्यान में रख के इस बुक के कंटेंट को लिखा गया है, ठीक है दोस्तों। इस बुक का जो कंटेंट है, इस बुक का जो भी जो भी फैक्ट है वो बहुत ही ज़्यादा सटीक और बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से इन्होंने अपने बुक में दिया हुआ है। अब देखिए सबसे पहले आपको भारतीय इतिहास देखने को मिलेगा, इंडियन हिस्ट्री आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले इन्होंने क्या किया, क्लासीफाई कर दिया। देखिए भारतीय इतिहास है जिसमें प्राचीन भारत को पहले बताया गया कि प्राचीन भारत में पहले क्या हुआ, उसको एक सीक्वेंस में अरेंज किया गया है और इसी सीक्वेंस में आपको थ्योरी भी देखने को मिलेगा। उसके बाद मध्यकालीन भारत, मध्यकालीन भारत में आपको देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से क्लासीफाई किया गया है। आधुनिक भारत में कौन सा घटना कब हुआ उसको क्लासीफाई किया गया है। उसके बाद राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को समझाया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको हर एक टॉपिक के पहले आपको क्लासिफिकेशन देखने को मिल जाएगा आ, इस फ्लो चार्ट के माध्यम से, ठीक है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको वो टॉपिक समझ में आने वाला है। अब यहाँ देखिए उसी सीक्वेंस में आपको इस टॉपिक को बताया गया है। जैसे यहाँ प्राचीन भारत है तो सबसे पहले बताया गया कि प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक देखिए एक पॉइंट लिखा गया है कि भारत को जानने के लिए इसे मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया गया है, ठीक है। पहला देखिएगा साहित्य साक्ष्य है, दूसरा देखिएगा विदेशी यात्रियों के विवरण एवं पुरातात्विक संबंधित साक्ष्य। अब हर एक पॉइंट को यहाँ पे बहुत ही सटीक तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है, ठीक है। इस बुक में जो भी पॉइंट आपको देखने को मिलेगा एकदम सिंपल आपको देखने को मिलेगा। भाषा जो है बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। जैसे पहला देखिएगा साहित्य साक्ष्य, साहित्य के साक्ष्य के अंतर्गत साहित्य के ग्रंथों से प्राप्त सामग्रियों का अध्ययन किया जाता है। यह दो प्रकार के हैं, धार्मिक साहित्य और लौकिक साहित्य, ठीक है। तो ये देखिए जो भाषा का यूज किया गया बहुत ही सिंपल लैंग्वेज का यूज किया गया इस बुक के अंदर। आपको जगह जगह दोस्तों टेबल देखने को मिल जाएगा और टेबल में जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है उसको सम्मिलित किया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और जो भी पॉइंट है दोस्तों एकदम आप देख सकते हैं, जो भी टॉपिक, जो भी इन्होंने हेडिंग को यहाँ समझाया गया बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है। और आपको पढ़ने में ये दोस्तों बुक बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है, इंटरेस्टिंग बुक लगेगा दोस्तों, बोरिंग आपको बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा इस बुक को आप जब आप स्टडी करेंगे तो।
और बुक का दोस्तों कंटेंट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिलेगा। मैं एक एक टॉपिक को आपको दिखाऊंगा कि एक एक टॉपिक इन्होंने कैसे दिया हुआ है, हर एक चीज़ को इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया हुआ है, डिस्क्राइब किया हुआ है, ठीक है। चलिए प्राचीन भारत हमने देख लिया दोस्तों, अब हम लोग देखते हैं मध्यकालीन भारत। पेज नंबर चौवालीस में चलते हैं। तो पेज नंबर चौवालीस में आप देखिएगा मध्यकालीन भारत स्टार्ट होता है, ठीक है। पेज नंबर चौवालीस यहाँ पे देखिएगा, पेज नंबर चौवालीस से उनचालीस, ठीक है। और प्रिंटिंग क्वालिटी, पेपर क्वालिटी इस बुक का दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छा देखने को मिलेगा, ठीक है। अब देखिए ये मध्यकालीन भारत है। मध्यकालीन भारत कहाँ से स्टार्ट होता है? अरबों द्वारा सिंध की विजय से स्टार्ट होता है। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से समझाया गया है और डिटेल में समझाया गया है, ठीक है। इसके बाद महमूद गजनवी के आक्रमण के बारे में बताया गया है, मोहम्मद गौरी के आक्रमण के बारे में बताया गया है। आप किसी भी बुक में, जैसे आप लोग लूसेंट ही पढ़ते होंगे तो इतने अच्छे तरीके से क्लासीफाई नहीं किया गया। जैसे लूसेंट में आप देखेंगे तो लूसेंट में आपको ये जो मध्यकालीन भारत है एक साथ थ्योरी के तौर पे लिख दिया गया है, कहीं भी क्लासीफाई आपको देखने को नहीं मिलेगा, कहीं भी आपको हेडिंग आपको देखने को नहीं मिलेगा। मध्यकालीन भारत में जैसे गुलाम वंश स्टार्ट होगा तो गुलाम वंश में क्या किया गया, पूरा गुलाम वंश को एक साथ बता दिया गया है। कुतुबुद्दीन ऐबक हो गया, इल्तुतमिश हो गया, कहीं भी अलग नहीं किया गया है। बट इस बुक में आप देखेंगे गुलाम वंश जब शुरू होता है तो गुलाम वंश से रिलेटेड जितने भी शासक हैं उनके लिए एक अलग हेडिंग बनाया गया है, जिससे आप क्लासीफाई कर सकते हैं और अच्छे से हर एक को लिंक कर सकते हैं कि कौन सा घटना कब हुआ था। जो भी आपको टेबल देखने को मिलेगा वो बहुत ही ज़्यादा क्लियर टेबल देखने को मिलेगा। और जो मैंने यहाँ आपको दिखाया कि जो कंटेंट है बहुत ही ज़्यादा पॉइंट टू पॉइंट है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। सिंपल लैंग्वेज का इन्होंने यूज़ किया है, ठीक है। पढ़ने में आपको ये बुक दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। जो इस बुक में फिगर आपको देखने को मिलेगा बहुत ही ज़्यादा क्लियर फिगर देखने को मिलेगा, कहीं भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। जो भी इंपॉर्टेंट ईयर है, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, उनको टेबल में इन्होंने दिया हुआ है। आपका हर एक तरीके से बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे तैयारी होने वाला है इस बुक के माध्यम से, ठीक है। देखिए आधुनिक काल में कौन से युद्ध कब हुए उसके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल आपको दिया गया है यहाँ पे। इस यहाँ से एक नंबर के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि आधुनिक भारत किस तरह से इस बुक के अंदर दिया हुआ है, ठीक है। तो आधुनिक भारत पेज नंबर पचहत्तर में है, तो पेज नंबर पचहत्तर हम जल्दी से निकाल लेते हैं। यहाँ पे पेज नंबर सिक्सटी थ्री, यहाँ सेवेंटी फाइव। देखिए आधुनिक भारत में उत्तर, उत्तरकालीन मुगल साम्राज्य, तो इस चीज़ को पहले अच्छे से समझाया गया है और कौन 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 से शासक हुए उत्तरकालीन उत्तरकालीन मुगल सम्राट में कौन कौन से शासक हुए उनको समझाया गया है। और उसके बाद देखेंगे यहाँ पे हर एक पॉइंट को, जैसे भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन एवं प्रसार कैसे हुआ उसको समझाया गया है। तो सबसे पहले कौन आए उनको सीक्वेंस में बताया गया है, ये क्लासीफाई किया गया है। साथ में आप देख सकते हैं जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कौन सा कंपनी कब स्टैब्लिश हुआ उसके बारे में बताया गया है। उसके बाद यूरोपीय व्यापारिक कंपनी के संबंध में व्यक्तिगत व्यक्तित्व के बारे में बताया गया कि वास्को डी गामा क्या भारत आने वाला प्रथम पुर्तगाली था। तो हर एक पर्सन के बारे में, जो इम्पोर्टेंट पर्सन है उनके बारे में बताया गया है। तो आधुनिक भारत के भी हर एक टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने कवर किया है इस बुक के अंदर, ठीक है। तो आप देख सकते हैं किसान विद्रोह हो गया, जो भी टॉपिक है दोस्तों उसको बहुत लंबा नहीं खींचा गया, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन्हीं को समझाया गया। तो इससे आपको क्या होगा कि आप जल्दी से अपने एग्जाम के बारे में एक अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। आगे दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे आधुनिक भारत के बाद है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, पेज नंबर छियानवे में चलते हैं, पेज नंबर 96 में आप चलिए, पेज नंबर 96 है, ठीक है। पेज नंबर 96 में हम देखते हैं कि पेज नंबर 96 में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को किस तरह से इन्होंने बताया हुआ है। तो देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के चरण कौन-कौन से चरण हुए। पह-, सबसे पहला चरण हुआ उदारवादी युग हुआ, उसके बाद आप देखेंगे उग्रवादी युग हुआ। तो हर एक चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने क्लासीफाई किया है। गांधी युग हुआ, गांधी युग को भी इन्होंने अलग से समझाया हुआ है। लूसेंट में आपको कहीं भी गांधी युग अलग से नहीं समझाया गया है, बट इस बुक में आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है, ठीक है। गोलमेज सम्मेलन हुआ, नेहरू रिपोर्ट हुआ, हर एक टॉपिक को अच्छे तरीके से बताया गया है। लॉर्ड माउंटबेटन योजना हुआ, हर एक चीज़ को इस बुक में समझाया गया है। जो इंपॉर्टेंट टेबल है वो भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको कला एवं संस्कृति देखने को मिलेगा, दूसरा टॉपिक इतिहास के बाद। तो कला एवं संस्कृति को सबसे पहले क्लासीफाई किया गया है। उसके बाद भारतीय कला, भारतीय स्था-, स्था-, भारतीय स्थापत्य कला को समझाया गया है। हड़प्पा कालीन योजना को समझाया गया है कि हड़प्पा कालीन योजना क्या था। हर एक चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है। गंधार कला क्या था, मथुरा कला क्या था, हर एक कला को बहुत ही शानदार तरीके से इन्होंने बताया अपने बुक के अंदर, ठीक है। तो बुक दोस्तों अच्छा है, इस बुक के अंदर कोई भी कमी आपको देखने को नहीं मिलेगा। हर एक टॉपिक को आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से क्लासीफाई किया गया है, हेडिंग दिया गया है और इस बुक में बहुत ही ज़्यादा इन्होंने मेहनत किया हुआ है दोस्तों। तो बुक दोस्तों काफ़ी अच्छा है दोस्तों। इस बुक के राइटर मैंने आप लोगों को बताया जेके चोपड़ा है और जेके चोपड़ा जो जेके चोपड़ा के जो बुक होते हैं ना काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन होते हैं और अच्छे होते हैं, ठीक है। इनके और भी बुक आते हैं। अब जैसे देखिए अगला टॉपिक है वर्ल्ड ज्योग्राफी। तो वर्ल्ड ज्योग्राफी के भी हर एक टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ क्लासीफाई किया गया है। सबसे पहले आपको बताया कि विश्व ज्योग्राफी में कौन-कौन से आपको टॉपिक देखने हैं और हर एक टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने बताया हुआ है। तो कोई भी आप टॉपिक देखेंगे तो सबसे पहले क्लासीफाई किया है, जो इंपॉर्टेंट टेबल है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा इस बुक के अंदर, ठीक है। बुक दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो वर्ल्ड ज्योग्राफी हमने देख लिया, चलिए आगे हम देखते हैं अगले टॉपिक को। विश्व का इतिहास हमने नहीं देखा, विश्व का इतिहास भी देख लेते हैं। पेज नंबर 126 में दिया हुआ है, ठीक है। पेज नंबर 126 विश्व का इतिहास को देख लेते हैं।
पेज नंबर 126, ठीक है। वर्ल्ड हिस्ट्री हो गया, तो वर्ल्ड हिस्ट्री में भी देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से इन्होंने इन्होंने क्लासीफाई किया है और इसी क्लासिफिकेशन के आधार पे इन्होंने टॉपिक को समझाया हुआ है। तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि आप टॉपिक को पूरे अच्छे तरीके से जान जाएंगे तो आपको इस टॉपिक को जानने में और भी ज़्यादा आसानी होगी, ठीक है ना। तो ये बुक दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, इस बुक में कोई भी कमी आपको नहीं देखने को मिलेगा। हर एक टॉपिक को बहुत ही शानदार तरीके से और बहुत ही सटीक तरीके से समझाया गया है, ठीक है। तो बुक दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। चलिए अगले टॉपिक को हम लोग देखते हैं। अगला टॉपिक है विश्व का भूगोल हो गया। अब भारत का भूगोल देखिएगा, पेज नंबर एक सौ संतानवे है, ठीक है। पेज नंबर एक सौ संतानवे, नाइन्टी सेवन, वन नाइन्टी सेवन, ठीक है। यहाँ देखिए मैप भी आपको देखने को मिल जाएगा भारत का। तो इस बुक में फिगर आपको देखने को मिल जाएगा और मैंने बताया प्रिंटिंग क्वालिटी, पेपर क्वालिटी और जो कंटेंट है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिलेगा। 197 पेज देखिएगा। तो सबसे पहले भारत के भूगोल को क्लासीफाई किया गया है, उसके बाद हर एक टॉपिक को इन्होंने अच्छे तरीके से समझा दिया है, ठीक है। तो ये जो पैटर्न है दोस्तों बुक का, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन लगा और ऐसे आपको और किसी बुक में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस बुक में फ्लो चार्ट हो गया या क्लासिफिकेशन हो गया या टेबल हो गया, वो बहुत ही ज़्यादा क्लियर और बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से इन्होंने इस बुक में सम्मिलित किया हुआ है, ठीक है। तो बुक में कोई भी कमी नहीं है। जो पॉइंट है दोस्तों वो देख सकते हैं कितना अच्छा पॉइंट है। जैसे ऊपरी गंगा का मैदान क्या है, तो इसकी ऊपरी सीमा शिवालिक के पहाड़ियों द्वारा तथा दक्षिणी सीमा प्रायद्वीपीय पठार द्वारा बनती है। तो देखिए कितने आसान तरीके से इन्होंने समझाया हुआ है। तो जो बुक का लैंग्वेज है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा सिंपल आपको देखने को मिलेगा। चलिए तो हमने देख लिया भारत का भूगोल देख लिया। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे पर्यावरण एवं जैव जैव विविधता, पेज नंबर 250। पेज नंबर 250 से निकालते हैं जल्दी से। एक एक के टॉपिक को मैं दोस्तों आप लोग को दिखाऊंगा, ठीक है ना, कि इस बुक में एक एक टॉपिक किस तरह से आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए इन्वायरमेंट एंड बायोडाइवर्सिटी, सबसे पहले इन्होंने फ्लो चार्ट के माध्यम से समझाया हुआ पर्यावरण को। उसके बाद हर, हर एक टॉपिक को जो फ्लो चार्ट में आपको देखने को मिलेगा, हर एक टॉपिक को उसी सीक्वेंस में समझाया हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छा मुझे लगा यहाँ पे, ठीक है। तो बुक दोस्तों अच्छा है। ये, ये कहीं कहीं आप देख सकते हैं इंग्लिश वर्ड का भी इन्होंने यूज़ किया है। कभी कभी हिंदी में हम लोग को समझने में दिक्कत होता है तो इंग्लिश वर्ड का भी इन्होंने यूज़ किया है, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट जानकारी है वो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखने को मिल जाएगा और हर एक पॉइंट को इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से इस बुक के अंदर सम्मिलित किया हुआ है। चलिए आगे देखते हैं, पर्यावरण के बाद हम देखते हैं भारतीय राजव्यवस्था देखते हैं। तो भारतीय राजव्यवस्था देखेंगे पेज नंबर 270 में है, तो पेज नंबर 270 हम लोग निकालते हैं। तो देखिएगा जल्दी से 270 पेज, ठीक है, पेज नंबर 270।
यहाँ देखिए इंडियन पॉलिटिक्स हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले इंडियन पॉलिटिक्स को यहाँ बहुत ही अच्छे तरीके तरीके से यहाँ क्लासीफाई किया गया है और यहाँ से ही आप काफ़ी कुछ समझ सकते हैं। फिर इसी सीक्वेंस में इन्होंने हर एक पॉइंट को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हैं इसी सीक्वेंस में जहाँ फिगर का ज़रूरत है वहाँ फिगर दिया हुआ है, जहाँ फ्लो चार्ट चाहिए वहाँ फ्लो चार्ट दिया, जहाँ टेबल चाहिए इंपॉर्टेंट टेबल का भी आपको यहाँ कलेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो हर एक चीज़ को इस बुक के अंदर कवर किया गया है, कोई भी कमी आपको देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद हम देख लेते हैं यहाँ पे इंडियन पॉलिटिक्स हमने देख लिया। आ, उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे भारतीय अर्थव्यवस्था, पेज नंबर 336, पेज नंबर 336 में चलते हैं, पेज नंबर 336, ठीक है ना, पेज नंबर 336 देखिएगा यहाँ पे। तो इंडियन इकोनॉमी को आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से यहाँ पहले डिफाइंड किया गया, उसके बाद हर एक टॉपिक को समझाया गया है, ठीक है, इंडियन इकोनॉमिक को। तो इस बुक का जो आपको थ्योरी देखने को मिलेगा दोस्तों, बिल्कुल टू द पॉइंट आपको थ्योरी देखने को मिलेगा और कोई भी कमी आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ देख सकते हैं नोट को भी अच्छे तरीके से यहाँ पे समझाया गया, नोट से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं उसको भी इस बुक में सम्मिलित किया गया। जो इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट है वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे, जो ग्राफ है उसका भी यूज किया गया है, फिगर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्लियर है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं अगले टॉपिक को। अगला टॉपिक है हमारे पास यहाँ पे भौतिक विज्ञान, पेज नंबर 375, पेज नंबर 375 हम निकालते हैं यहाँ पे भौतिक विज्ञान, पेज नंबर 375, पेज नंबर 375 देखिएगा भौतिक विज्ञान। देखिए भौतिक विज्ञान में सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देखने को मिलेगा, फिर फ्लो चार्ट आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आप देख सकते हैं कि जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको अच्छे तरीके से इन्होंने टेबल के माध्यम से भी समझाया हुआ है और और यहाँ देखेंगे हाईलाइट भी कर दिया इन्होंने यहाँ पे, और हर एक चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया हुआ है। जो इंपॉर्टेंट फार्मूला है वो भी आपको यहाँ सम्मिलित किया गया है, जो इंपॉर्टेंट नोट है वो भी आप देख सकते हैं कि इस बुक के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। तो बुक में दोस्तों कोई कमी नहीं है, फिगर आपको जगह जगह आपको देखने को मिलेगा, फिगर के माध्यम से आपको इस बुक के अंदर समझाया गया है और बहुत ही अच्छे तरीके से देख सकते हैं प्रिज्म को कितने अच्छे तरीके से ह्यूमन आई हो गया उसको समझाया गया है, ठीक है। कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। यहाँ देख सकते हैं क्लासिफिकेशन कितने अच्छे तरीके से इन्होंने किया हुआ है, ठीक है। तो इस बुक के अंदर क्लासिफिकेशन भी बहुत ही अच्छे तरीके से आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ देखेंगे अगला टॉपिक फिजिक्स के बाद केमिस्ट्री स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम केमिस्ट्री निकालते हैं यहाँ पे, ठीक है। केमिस्ट्री का आप देखिएगा, केमिस्ट्री भौतिक विज्ञान देख लिया, अब हम लोग देख लेते हैं केमिस्ट्री। भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, पेज नंबर 427, पेज नंबर 427 आप देखिएगा, ठीक है, पेज नंबर 427।
पेज नंबर 430, पेज नंबर 428। यहाँ देखिए केमिस्ट्री यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और केमिस्ट्री में भी देखिएगा सबसे पहले इंट्रोडक्शन दिया गया है, उसके बाद देखिएगा क्लासीफाई किया गया है केमिस्ट्री के टॉपिक को। जैसे पहले बताया गया है कि nature and composition of matter, तो इस टॉपिक को क्लासीफाई किया गया है। इंपॉर्टेंट टेबल आपको देखने को मिलेगा, मतलब जो भी पॉइंट आपको देखने को मिलेगा एकदम टू the point देखने को मिलेगा और आपको आसानी से समझ में आएगा। तो इस बुक में आपको जीके भी अच्छे तरीके से दिया गया और जी जीएस भी आपको अच्छे तरीके से दिया गया, मतलब जीके जीएस का आपको अलग से बुक नहीं लेना होगा कम से कम, ठीक है। तो ये बुक का जो कंटेंट है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद बायो में देखेंगे तो बायो में आप देख सकते हैं फिगर के माध्यम से हर एक टॉपिक को समझाया गया है। फ्लो चार्ट भी आपको देखने को मिलेगा, हर एक चीज़ को इस बुक में अच्छे तरीके से समझाया गया है, ठीक है। आप देख सकते हैं क्लासिफिकेशन हो गया, समसूत्री हो गया, अर्धसूत्री हो गया, इनको क्लासीफाई किया गया है। हर एक चीज़ को आप देखेंगे, यहाँ देखिए क्लासिफिकेशन कितने अच्छे तरीके से किया गया और समझाया गया है। टेबल, इंपॉर्टेंट टेबल आपको देखने को मिलेगा, फ्लो चार्ट आपको देखने को मिलेगा, क्लासिफिकेशन आप देख सकते हैं, डिटेल में क्लासिफिकेशन देखने को मिलेंगे। तो कोई भी आपको कमी देखने को नहीं मिलने वाला इस बुक के अंदर। हर एक चीज़ को बहुत ही शानदार तरीके से और अच्छे तरीके से समझाया गया है। ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं दोस्तों चंद्रयान, मतलब साइंस और टेक हो गया, तो जो भी साइंस और टेक के इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं उनको भी समझाया गया है इस बुक के अंदर। आप देख सकते हैं साइंस और टेक के पहले पहले आप देख सकते हैं फ्लो चार्ट के माध्यम से क्लासीफाई किया गया, समझाया गया आपको। उसके बाद आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट टेबल और उसके बाद इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किया गया है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे कंप्यूटर, कंप्यूटर को सबसे पहले बेसिक जानकारी आपको देखने को मिलेगा फ्लो चार्ट के माध्यम से। उसके बाद कंप्यूटर के बारे में यहाँ पे बेसिक जानकारी यहाँ देख सकते हैं और हर एक पॉइंट को फिर समझाया गया है। तो कंप्यूटर भी दोस्तों इस बुक के अंदर बहुत ही ज़्यादा सिंपल वे में लिखा गया है और बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा गया है। उसके बाद आप देख अब दोस्तों अगला टॉपिक है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। तो देख सकते हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को भी इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया हुआ है। तो कोई भी टॉपिक आप ले लीजिए इस बुक का, तो इस बुक में आपको कोई भी टॉपिक में कोई कमी आपको देखने को नहीं मिलेगा। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बाद बेसिक General Knowledge आप देख सकते हैं, तो विश्व में प्रथम हो गया, हर एक टॉपिक को इस बुक में सम्मिलित किया गया है, ठीक है। हर एक टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है, आप देख सकते हैं। लास्ट में आपको यहाँ पे खेलकूद हो गया, पुरस्कार हो गया, जो भी इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके हो जाता है उसको भी अच्छे तरीके से इस बुक में सम्मिलित किया गया है, ठीक है। कोई भी आपको इस बुक में कमी देखने को नहीं मिलेगा। अंतिम में आपको स्पोर्ट्स हो गया, स्पोर्ट्स से रिलेटेड हर एक जानकारी आपको देखने को मिलेगा। आ, कोई भी टॉपिक इसमें स्किप नहीं किया गया, बहुत ही अच्छे तरीके से शानदार तरीके से समझाया गया है, ठीक है। उसके बाद अंतिम में आपको यहाँ देखने को मिलेगा Indian state and union territory, मतलब भारत के राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश आपको देखने को मिलेगा। उससे रिलेटेड हर एक जानकारी, हर एक स्टेट से हर एक जानकारी को इस बुक के अंदर सम्मिलित किया गया है, ठीक है। इस बुक के अंदर कोई भी कमी आपको देखने को नहीं मिलेगा, हर एक फैक्ट को, हर एक जानकारी को शामिल किया गया है, ठीक है। स्टेट हो, यूटी हो, इस बुक से ज़्यादा कंटेंट आपको मार्केट में कोई और बुक में आपको देखने को नहीं मिलेगा। इस बुक में आप देख सकते हैं अंतिम में आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इतिहास के टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे इतिहास के देखेंगे तीस पचास क्वेश्चन है, भारतीय राजव्यवस्था के आपको बीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, भारत एवं विश्व के भूगोल के आपको तीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उसके बाद भौतिक विज्ञान के आपको पच्चीस क्वेश्चन, रसायन विज्ञान के आप देख सकते हैं यहाँ पे पच्चीस क्वेश्चन, जीव विज्ञान के आप देख सकते हैं यहाँ पे जीव विज्ञान के आप देख सकते हैं पच्चीस क्वेश्चन, कंप्यूटर विज्ञान के आप देख सकते हैं तीस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो हम और अंतिम में आपको आंसर की देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस बुक के अंदर कोई भी कमी नहीं है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो या थ्योरी हो या कंटेंट जो हो एनसीईआरटी पे आधारित है और सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों। और बुक दोस्तों काफ़ी अच्छा है, एक बार आपको ज़रूर इस बुक को परचेज करना चाहिए। अगर इसके अलावा किसी का कोई डाउट होगा तो आप लोग दोस्तों कमेंट कीजिएगा। एक बार फिर से मैं बता दूं कि सामान्य ज्ञान दिग्दर्शन 2023 है, JK Chopra का ये न्यू एडिशन बुक है। इस बुक का जो एमआरपी है दोस्तों, इस बुक का एमआरपी आप देख लीजिए, इस बुक का जो एमआरपी है 469 है, जिसपे ऑनलाइन ऑफलाइन डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। यूनिक पब्लिशर्स का ये बुक है। बुक दोस्तों काफ़ी अच्छा है। इनके और भी बुक आते हैं, इस बार क्यूआर कोड को स्कैन कीजिएगा तो इनके और भी बुक के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगा। इनके Official Website पे आप चले जाएंगे, इस बुक का लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहां से आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं, ठीक है ना। आपने वीडियो अंत तक देखा इसके लिए thank you. आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहा है। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं, thank you.